हलो दोस्तो मैं हूँ बिजिंदर कुमार और स्वागे थे मेरी यूटूब चैनल में दोस्तो आज का मारे जो टॉपिक है वह है वेश्ट वाटर एंड इरिगेशन इंजिरेंग ड्राइंग पार्ट 17 दोस्तो इसके पहले आपको 16 पार्ट कराया जा चुके हैं जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिस्पन बक्स में मिल जाएगा या आप उपर आई बटन को क्लिक करके देख सकते हैं तो दोस्तो हमारा आज का टॉपिक है लोंगिट्यूडन सेक्शन ऑफ कैनल दोस्तो इसी को हम एल सेक्शन भी कहते हैं ओके तो कुश्चन आपको स्क जो रिडियूज लेवल है यानि की अलाइंजमेंट का यानि संड्रेखन का जो रिडियूज लेवल है वो जीरो पॉइंट पर यानि की जीरो मीटर पर कहने का मतलब यह है कि जहां पर हम जहां से स्टार्ट करते हैं वहां का आरेल जो है 1,25 यानि 125.800 है 800 मीटर है आप मीट सी लिया जाता है तो मिन सी लेवल क्या है उसको हम बाद में समझ लेंगे ठीक है तो जिरो मीटर पर हमारा 125.8 है और 200 मीटर पर 125.75 है 400 मीटर पर 124.4 है 600 मीटर पर 123.44 है सोरी 400 है और 800 मीटर पर 126.850 है 1000 मीटर पर 122.15 1200 मीटर पर 122.325 और 1400 मीटर पर 122.625 और 1600 मीटर पर 124.625 800 मीटर पर 126.00 और 2000 मीटर पर 124.450 और 200 मीटर पर 124.185 लास्ट में धिस्टैंस पर हमने आरियल कंसीडर क्या है वो चीज है धीक है India दूसरा है फर्स्ट आरियल और बेड लेवल ठीक है बेड लेवल का हमारा फिर्स्ट आरियल जो दिया गया है वो 125.8 देबल जीरो दिया गया है इसका मतलब ये जो है हमारा बेड लेवल है ठीक है बेड लेवल का आरी है तीसरा में डाउनवर्ड इस स्लोभ ओफ कैनल ठीक है कितना वन रेशियोषफ सुपफ सुप पम से कम आप कितना डाउनवर्ड स्वल ले सकते हैं वन रैज्योव 1000 का आप कम से कम ले सकते हैं क्या चीज स्लोब डाउनवर्स लोग चौथा है फुली सप्लाई लेवल 1.5 मीटर क्लियर है दोस्तों इसमें कुछ डाटा दिये नहीं है तो हमने अपने आप से अजुन कर लिया है तो पहला कैनाल विर्थ हमने कैनाल की चोड़ाई जो ली है वो वन हंड्रेड तो वर्टिकल स्केल इसमें दो तरह की स्केल का हम यूज करेंगे तो आप यहां पर देख पारेंगे यह लंबाई मीटर में और बहुत ही जादी है तो इसको हम ड्राइंग सीट पर दिखाने के लिए होरिजॉन्टल स्केल बड़ी लेंगे ठीक है तो दोस्तों सबसे पहले हम समझ लेते हैं जान लेते हैं रिडियूस लेवल क्या होता है और उसको जानने से पहले हम जान लेते हैं मीन सी लेवल क्या होता है तो दोस्तों जैसा कि आप इस फिगर में देख पा रहे होंगे ठीक है यहां पे यह हमारी पृत्वी है और यहां प क्या कहते हैं उसका जो जो और भाट आता है उसका मीन एवरेज डेफ्ट लेते हैं यह वही हमारा होता है मीन सी लेवल और इसका अबजर्वेशन 19 सालों में किया गया था ठीक है तो मीन सी लेवल को हम जीरो हाइट भी कहते हैं इस इमिजिनरी लाइन को यानि कि यह कालपनी के रेखा है इसको हम जीरो हाइट भी कहते हैं ठीक है और इसी लाइन से इसी इमिजिनरी लाइन से हम किसी पॉइंट को प्रिथवी पर किसी पॉइंट को हम कंसीडर करते हैं ठीक है तो यह तो रही बात हमारी मीन सी लेवल की ठीक ह अब इसके बाद हम बात करते हैं आरियल की तो दोस्तों आरियल इस पॉइंट से प्रिथिभी पर इस्थित कोई बिंद जो होगा उसके बीच की जो वर्टिकल डिस्टेंस होगी उसको हम कहेंगे आरियल यानि कि रेडियूस लेवल तो दोस्तों जैसा कि आप देख पारेंग यानि कि इस डिस्टेंस से इस डिस्टेंस को माइनस कर देते हैं तो इस पहाड की उचाई आ जाएगी तो इसी तरह से हम आरियल को कैल्कुलीट करते हैं क्लियर है और एक टर्म टेकनिकल टर्म और आया है डॉटम लेवल तो दोस्तों आप अगर सर्वे पढ़े होंगे तो आप जानते होंगी डॉटम लेवल क्या होता है तो दोस्तों अभी हम आगे ड्रॉइंग को बनाएंगे तो उसमें समझ लेंगे कि डॉटम क्या होता है और यहाँ पे जो पृत्वी की रेडियस है वो 6371 किलो मीटर है ठीक है तो इतना आप इस फिगर से समझ गये होंगे तो चलिए दोस्तों ड्राइंग बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं यह हमारी सबसे लंबी दूरी कितनी है 2400 मीटर है तो अब इसक और हमारी होरीजोंटल स्केल कितनी है वन रेषक टैन थाउजन अब हम इसको टैन थाजन से डिवाइड कर देंगे तो यह हमारा चौबिस सोच वरी 24 सेंटीमेटर आ रहा है तो चौबिस संटीमेटर यही पर खीज लेंगे हम है की तो यहां पर इस तरह से हम 24 cm खीच लेते हैं क्लियर है यहाँ पर हम इसको डार कर लेते हैं ओके दोस्तों यहाँ पर हमारी कैनाल की जो विट्थ दे गई है चोड़ाई दे गई है जब प्लान से देखेंगे तो 3 मीटर दिखाए देगे तो 3 मीटर हम स्केल पर चेंज करेंगे किस स्केल पर वर्टिकल स्केल पर तो 1 रेसियो स्केल पर चेंज करेंगे 3 मीटर को डारेक्टली सेंटी मीटर में चेंज हो जाएगा तो यहाँ पर 3 सेंटी मीटर खीच लेंगे इस तरह से ठीक है यहाँ पर खीच लेंगे और जश्ट 24 सेंटी मीटर यहां पर इस तरह से खीच लेंगे ओके तो यहां तक हम ने इसको ड्रॉ कर लिया और जश्ट इसको यहां पर हम ड्रॉ कर लेंगे यहां पर हमने यह कैंनाल की बिर्थ बना ली जो कि 24 संटीमीटर है अब हम इसका मिड़ पॉइंट कंसीडर करते हैं तो मिड़ पॉइंट यहां पर यहां पर आ का अलाइंजमेंट होगा ठीक है अलाइंजमेंट को हिंदी में सन रेखन कहते हैं ठीक है और इसी सन रेखन पर यानि अलाइंजमेंट पर यह हमारे आरियल जो हैं कंसीडर किये गये हैं विद्धा हेल्प ऑफ ओटो लेवल या फिर टोटल इस्टिशन इंस्ट्रूमेंट ओके तो यहां पर यह हमारा अलाइंजमेंट हो गया अब इसके बाद यहां पर हमारी जो डिस्टेंस ली गई है आरियल जो डिस्टेंस इसी पॉइंट पर आरियल हमारा कैल्कुलेट किया गया है और कितनी डिस्टेंस पर किया गया है तो 200 मीटर की दूरी पर 200 मीटर की दूरी तो 200 को scale पर change करेंगे तो देखें कितना आता है 200 into 100 तो यह centimeter में change हो गया अब इसको divide कर देंगे scale से यानि horizontal scale से तो यह 2 centimeter तो 2 centimeter का हम scale पर block बना लेंगे ठीक है इस तरह से तो यहाँ पर हम point करके यहाँ पर हम block बना लेते हैं इस तरह से तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप यहाँ पर हमने block बना लिया और just यहाँ पर भी हम block बना लेंगे ठीक है इस तरह से पूरे canal पर हम block बना लेंगे कितने centimeter का 2 centimeter का और यहाँ पर हम क्या करेंगे अपना जो areal है ठीक है यह हमारी zero zero meter की distance है यानि कि initial distance है ठीक है यहाँ पर zero meter है और just यहाँ पर आए तो यह हमारा 200 meter हो गया ठीक है 200 meter है यहाँ पर हमने show कर दिया कि यह all distance जो होगी यह meter में होगी ठीक है अब अरियल जो इस point का आरियल अलाइंजमेंट का आरियल जो है इस point पर यह जो हमारी areal है इस point पर हम इसको इस तरह से लिखेंगे ठीक है तो चली इसको हम लिख लेते हैं यहाँ पर इस तरह से one two five point कितना है eight hundred clear है तो इसी तरह से same हम करते जाएंगे और पहले block बना लेंगे फ तो दोस्तों इस तरह से मने डिस्टेंस और आरियल भी प्रोवाइड कर दिये हैं तो इसमें आप देख सकते हैं यह हमारा अलाइंजमेंट है जो की कैनाल के बीचो बीच से गया है डॉटेड लाइंज से ठीक है यह हमारा अलाइंजमेंट है और यहाँ पे जश्ट बीच में जहाँ पे हमारा मीट पॉइंट पर काट रहा है यह हमारा आरियल है जो की यह हमा कुपे को दिया गयाय रहेगा तो आप सब्स्क्राइब आप से रोख और सब्सक्राइब करेंगे फिर ऊशके बाद बनाएंगे तो आप किया गरते हैं सब्सक्राइब आए इस ही प्रकार से लिए फिर तो दोस्तो इस तरह से हमने सभी कॉर्णर के प्रोजेक्शन नीचे की तरफ खीच लिये हैं तो अब हम इसका लॉंगी ट्यूडनल सेक्शन बनाते हैं तो अब क्या करेंगे यहाँ पे हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे ठीक है और अच्थी लॉंगी Country, 122.155 पॉइन जी61, कि यहाँ पे 112.15 4 ईंध़ते हैं और देखेंगे कि सबसे छोटा एंयल कौन सा है तो यहाँ पर देख पा रहे हैं कि 122.155 यह सबसे छोटा आरियल है ठीक है तो अब डाटम क्या होगा इसी के हल्प से हम डाटम लेंगे और इसके हल्प से यानि कि इस पॉइंट के हल्प से हम क्या करेंगे अपना जो होगा डिविजन ओफ आरियल इसको हम कंसिडर करेंगे तो यह 126 दिया गया है तो 126 दसमूल 155 तो हम 127 ले लेंगे ठीक है यहनि 217 या 128 ले सकते हैं तो यहाँ पर हम क्या करेंगे पॉइंट कर लेंगे 8 सेंटीमीटर दोस्तों यहाँ पर एक सेंटीमीटर बराबर एक आरियल डिफरेंस होगा कहने का मतलब यह है कि एक आरियल का डिफरेंस एक सेंटीमीटर के बराबर होगा क्यों क्योंकि यहाँ पर हमने वर्टिकल इसकेल वन रेसियो 100 के लिए है तो एक आरियल का डिफरेंस मतलब एक मीटर तो एक मीटर इसकेल पर बात करें तो एक सेंटीमीटर तो यहां पर हम पॉइंट कर लेंगे कुछ इस तरह से यहां पर ठीक है यहां पर हमने पॉइंट कर लेंगे ठीक है यह हमारा आठ सेंटी मीटर को हमने पॉइंट कर लिया अब दोस्तों क्या करेंगे इसी पॉइंट से हम प्रजेक्शन खीच लेंगे ठीक है ना तो आएए प्रजेक्शन खीचते हैं तो दोस्तों हमने इस तरह से सभी कॉइंट के प्रजेक्शन खीच लिया है दोस्तों अब हम यहां पे लिख देते हैं अपना जो आरियल है उसको हम लिख लेते हैं तो सबसे लोवेस्ट आरियल कितना है हमारा यहां पे 122.155 है तो 122.155 है तो इसके जश्ट एक आरियल नीचे 121 हम कंसीडर करेंगे डॉटम को ठीक है डॉटम क्या होता है कि जो सबसे लोवेस्ट आरियल होता है चाहे रोड हो चाहे कैनाल हो उसके जश्ट एक आरियल नीचे हमारा डॉटम लेवल होता है ठीक है तो यहां पे हमारा डॉटम लेवल यहां पे हो जाएगा कितना टू वन ठीक है आपको दिखाए दे रहा होगा यह हमारा वन टू वन डॉटम हो गया जश्ट अब इसकी उपर वन टू टू यह एक सो बाइस एक सो तेईस यह एक सो चोबिस हो जाएगा एक सो पचीस। ेक सो छबिस। 127, 128, 139 तो यहां पे आपको कोई फरक नहीं हैं आप 119 तक भी वना सकते हैं और 148 तक भी वना सकते हैं क्योंकि हमारा जो सबसे हाइस्ट आरियल है वो 126.150 है तो 126.150 तो ये इसी में रह जाएगा ठीक है आप 128 वाले आरियल को बना भी सकते हैं या फिर 128 और 129 वाले को आरियल को भी बना सकते हैं नहीं भी बनाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तो आपको इतना कंसीडर करना है कि इतने में आपका लॉंगी ट्यूज नज सेक्षन बन जाएं यहां पर हमने डॉट्टम जलिया नेमिंग हम बाद में कर लेंगे ठीक है नेमिंग हैच्इंग हम बाद में कर लेंगे अब इसके बाद हम क्या करते हैं जितना हमारा आरियल दिया गया है इसको और 8 लेंगे तो लगबग यहाँ पर आजाएगा, 0.8, ठीक है, clear है, यहाँ पर पॉइंट लगा लेंगे, अब इसके बाद दूसरे आरियल पर आएंगे, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, 125.750, तो 125 इसी में आए गया, और जेश्ट इसके थोड़ा से नीचे आजाएगा 750, यहाँ पर आगया, अब इसके बाद तीसरे पर आएगे, 124.4, यहने कि 124.4, तो 124.4 तो लगबग यहाँ पर आजाएगा, ठीक है, और यहाँ पर 123.4 है, तो जेश्ट इसके नीचे आजाएगे, यहे 120 है, तो इसके थोड़ा से उपर चले जाएगे, तो यहाँ पर आ तो यहाँ पर 15 है, यहाँ पर आजाएगा, पॉइंट लगाती वे चले जाएगे, और यहाँ पर 122.155 है, तो जेश्ट नीचे आजाएगे, 122.155, तो यहाँ पर आजाएगा, 122 है, थोड़ा से उपर चले जाएगे, तो 155 आजाएगा, ठीक है, अब यहाँ है, 122.10.355 तो 122 पे ही ठीक है ये 122 है 122 पे 35 पांच थोड़ा सा और उपर आ जाएगा और ये वाला है 122 दस्मलो 6 पांच पांच तो लगभग यहाँ पे आ जाएगा अब इसके बाद यहाँ पे 124.655 है तो 124 यहाँ पे है 124.655 तो थोड़ा से उपर आ जाएगा मीड़ पॉइंट से ठीक है यहाँ पे हम पॉइंट कर लेंगे और ठीक यह वाला जो हमारा 2725 45 तो यहां पर आ जाएगा है फिर यहां पर 124 258 तो थोड़ा से नीचे कर लेंगे ठीक है थोड़ा से नीचे करने के पर फिर इसके बाद 122.400 डबल जीरो 122.4 डबल जीरो यहां पर आजाएगा ठीक है तो इस तरह से हमने grounding इनकी हमारा जो alignment है सनरेखन है इसमें जो हमारा ground level आएगा उसके हमने आरियल को इस तरह से दिखा दिया ठीक है कि इसमें लॉंगी ट्यूडनल सेक्षन में ठीक है अब इसको हम क्या करेंगे फ्री हैंडली मिला लेंगे ठीक है तो फ्री हैंडली यहां से हम मिलाए यहां पर मिलाएंगे फिर कुछ इस तरीके से उपर जाएंगे और यहां पर नीचे आ जाएंगे इस तरह से क्लियर है फिर थोड़ा सा नीचे आएंगे और यहां से इस पॉइंट को मिला लेंगे ठीक है और फिर थोड़ा से यहां पर आएंगे इसको जो मिलाएंगे फिर यहां से इस तरह से ऐसे मिलाएंगे दोस्तों यह हमारा ग्राउंड लेवल बन रहा है यानि कि हमारे ग्राउंड की पोजिशन कैसी है वही बनाया जा रहा है और यहीं पर हमें कैनल बनाना है ठीक है दोस्तों यह कैनल के अलाइंजमेंट यानि कि संरेखन जो की बीचों बीच का सेक्षन है नहर के यहां पर आ गया हमारा क्लियर है तो दोस्तों इस तरह से हमारा कुछ ग्राउंड लेवल बन गया है क्लियर है अब इसके बाद हम क्या करेंगे अपना कैल्कुलेशन करेंगे ठीक है कैल्कुलेशन करेंगे किसके लिए बेड लेवल के लिए क्लियर है तो बेड लेवल के ल लिखते हैं, calculation for bed level, ठीक है, तो formula जो हमारा होता है, formula यह होता है, slow is equal to first areal minus last areal, आपको दिखाई दे रहा होगा, first areal minus last areal upon total distance, clear है, तो formula हमारा हो गया, चुकि हमारे bed level का last areal पता नहीं है, यहाँ पे downward slope कितना है, one ratio 5000, ठीक है, तो यहाँ पे हम simply रख लेंगे, ठीक है, दोसरी पेंसे हम कर लेते हैं, तो यहाँ पे 1 by 5000 is equal to, first areal हमारा कितना है, 125.800 minus last areal हमको calculate करना है, last areal upon total distance कितनी है, 2400 meter, clear है, अब इसको हम अपनी कैसियों से solve कर लेंगे, क्योंकि टाइम का हमें बचत करना होता है, ठीक है, तो इसका हम divide कर देंगे, चाहे तो आप 2400 में 5000 से divide कर देंगे, 2400 divided by 5000, तो ही हमारा 0.48 आ गया, बराबर, बराबर 125.800 minus last areal, ठीक है, तो last areal, बराबर कितना हो जाएगा, इसको हम x side में transfer करेंगे और इसको इधर, तो यह हो जाएगा, तो 125.8 यह इधर जाएगा, तो minus हो जाएगा, यहाँ पे, 0.48, तो यह हो जाएगा, 125.32, ठीक है, last areal, आगे हमारे bed level का कितना है, 125.32, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे हमने इस तरह से areal भी calculate कर लिया, किसका bed level का, जो की last point का होगा, ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखेंगे कि हमारा यह जो areal है, यहाँ पे कहाँ पे आ रहा है, तो 125.32, तो यहाँ पे 125.32 यहाँ पे है, 32 लगबग यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है, यहाँ पे आ गए, अब इसके बाद यह वाला point हमारे यहाँ पे है, और यह वाला point यहाँ पे है, अब हम अपनी MD को खोलेंगे, और tilt करके इसको इस तरह से मिला लेंगे, ठीक है, और इसको हम अलग पैन से मिला लेते हैं, तो यहाँ पे इस तरह से यह हमारा bed level हो जाएगा, ठीक है, यह हमारे कैनाल का bed level हो जाएगा, क्लियर है, यहाँ पे इस तरह से हमारा यह bed level हो गया, यह हमारा bed level हो गया, और question में हमें given है, जो हमारा fully supply level, यानि यह FSL है, वो 1.5 meter दिया गया है, तो 1.5 meter इसकेल पर change करेंगे, तो 1.5 centimeter आ जाएगा, तो just इस point से हम क्या करेंगे, 1.5 centimeter यहाँ पे point कर लेंगे, ठीक है, यहाँ पे point करेंगे, और just इस side से भी हम 1.5 यहाँ पे point कर लेंगे, और just इसको हम मिला लेंगे, ठीक है, इसको यहाँ से हम मिला लेंगे, तो यह हमारा F.S.L. हो जाएगा, यहाँ फुली supply level हो जाएगा, clear है? यहाँ पे इस तरह से मिला लेंगे, ओके? तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे हमने, यह हमारा bed level हो गया कैनल का, और यह हमारा fully supply level हो गया है, clear है? तो इस तरह से हम क्या कहिए? अपना bed level और fully supply level बना लिए है, अब इसके बाद हम क्या करते हैं? calculation for cutting and filling, वो कैसे करेंगे? तो इसके लिए हम क्या करते हैं? इसके लिए हम box बना लेते हैं यहाँ पे, इसके लिए हम दो box बना लेंगे, छिक है? तीन box बना लेंगे, क्योंकि एक हमारा proposed level का भी होता है, छिक है? तो यहाँ पे हम बना लेते हैं, तो दो-दो centimeter का हम तीन block बना लेंगे, ठीक है इस कुप्पे हम रखके अपना तो तीन दोना छे सेंटीमेटर आ जाएगा तो यहाँ पे हमारा पॉइंट हो जाएगा इस तरह से और यह छे सेंटीमेटर यहाँ पे आ जाएगा ठीक है अगर आपको क्वेश्चन में कहेगा कि आपको कटिंग और फिलिंग भी का डेटेल भी देना है तभी आप जाके बनाएंगे वर्ना नहीं बनाएंगे ठीक है बस आप यह प्रोफाइल लेवलिंग कर देंगे ठीक है प्रोफाइल सेक्षन कर देंगे इससे भी आपका कम हो जाएगा दोस्तो एक्स्ट्र जो लाइन है हम बाद में ही रेस कर लेंगे तो यहाँ पर पॉइंट टू स्वारी टू सेंटीमीटर यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से ओके और यहाँ पर भी हम ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से यहाँ पर आप देख पा रहे होंगी हमने तीन ब्लॉक बना ली है ठीक है इसको हम यह जो हमारी वर्टिकल लाइन है इसको भी हम ड्रॉ कर लेते हैं इस तरह से यहाँ पर ठीक है कुछी इस तरह से हम ड्रॉ कर लेंगे वीडियो काफी लंबी हो जाएगी लेकिन आपका पूरा कॉंसेप्ट क्लियर हो जाएगा ठीक है तो यह एक इंपोर्टन टॉपिक है कैनाल में अभी तक तो नहीं आया है ठीक है अभी तक तो नहीं आया है यह पहला एक्जाम आपका होगा इसमें इसके 90% चैंसेज बनते हैं आने के ठीक है तो आप इसको अच्छे पढ़ लीजिएगा यहां पर इस तरह से ने ब्लॉक इस बना लिया है ठीक है अब इसमें हम क्या करेंगे अपना प्रपोश्ड लेवल जो हमारा कैनाल का प्रपोश्ड आरियल होगा उसको हम consider करेंगे with the help of cutting and filling ठीक है तो यहां पर हम ब्लॉक बना लेंगे cutting के लिए naming के लिए यहां पर हम इसका नाम दे देंगे तो naming अभी हम बाद में करेंगे ठीक है तो पहले हम क्या करते हैं calculation कर लेते हैं cutting और filling के लिए तो उसका जो formula आपको यहां पर दिखाई दे रहा होगा यहां पर मैं लिख दे रहा हूं formula देखिए दोस्तों यहां पर ground level ग्राउंड लेवल माइनस बेड लेवल ठीक है यह करेंगे अगर यह positive आजाता है सुरी यह अगर negative आजाता है तो क्या होगा तो यह feeling होगा ठीक है यहां पर ground level में से bed level को यहनिकि प्रपोश्ड अभी bed level हम बनाए नहीं है उसको हम यहां पर बनाएंगे तो clear हो जाएगा ठीक है तो feeling होगा और GL माइनस BL कर देंगे अगर यह positive आजाता है तो cutting होगा क्लियर है तो क्या करेंगे यहां पर GL में से BL गटाएंगे यहां ग्राउंड लेवल में से bed level माइनस करेंगे तो अगर माइनस आ जाता है तो हमारा feeling होगा ठीक है अभी यहां पर हम समझेंगे अगर GL में से BL को माइनस करेंगे positive आ जाएगा तो cutting में लिया जाएगा क्लियर है तो यहां पर हम अपना जो bed level है उसको प्रवाइड करते हैं तो दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे होंगे यहां पर हमारा जो प्रारंबिक बेड़ लेवल है यानि कि फर्स्ट आरेला बेड़ लेवल इसको मैं ना दे देता हूं प्रोपोजट बेड़ लेवल ठीक है यह हमारा प्रोपोजट बेड़ लेवल हो गया तो यहां पर जो हमारी इस पॉइंट की हमारी जो आरेल आ जाएगा तो कितना जाएगा 125.800 ठीक है इस पउंट का आर्यल आ गया दोस्तो अब इसी तबर से हम क्या गरेंगे जैसा कि यहाँ पी नेकाले थे यहाँ भी नीकालेंगे दोस्तो आप देख पारेंगे यहाँ पी यहां ते जा रहा है इस पॉंट पर जा रहा है तो आज देख सकते हैं यहां पे हमारा प्रोपोजड जो बेड लेवल हो जाएगा वो हो जाएगा 125.773 ठीक है यहां पे आप इस तरह से कंसीडर कर सकते हैं इस फॉर्मूले से कलुकलेट करके ठीक है अगर उसको करेंगे तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी तो आप समझ नहीं पाएंगे ठीक ह इस बेड लेवल का ठीक है कितना हो जाएगा यहां पे देख लेते हैं तो 125.62 ठीक है इतना हो जाएगा इसका आरियल क्लियर है अब दोस्तों क्या करेंगे इसका आरियल देखेंगे कितना हो जाएगा 12, 125, .612 तो दोस्तों इस तरह से सभी points के RL आ जाएंगे ठीक है तो हम इसको calculate करके provide कर देते हैं आप अपने आपसे calculate कर लीजिएगा तो दोस्तों इस तरह समने proposed bed level के RL को भी provide कर दिया है जो कि यहाँ पे इस point से हमको मिला है ठीक है जो मिला है हम यहाँ पे approximate रख लेंगे जैसा कि यहाँ पे आपको दो RL के बीच में जो मिल रहा है RL ये वाला RL ये वाला ये वाला RL आप रखेंगे clear है दोस्तों यहाँ पे अब हम क्या करेंगे feeling depth और cutting depth का calculation करेंगे किस formula के help से यहाँ पे ground level minus bed level is equal to अगर minus आ गया तो feeling करना पड़ेगा और ground level minus bed level बराबर positive आ गया तो हम cutting करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे हम देख लेते हैं तो यहाँ पे हमें आसान है चेक करना तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें यह चीज cutting करनी होगी ठीक है तो यहाँ पे हमारा यह formula satisfied करना पड़ेगा यह ठीक है तो देखते हैं ग्राउंड लेवल हमारा कहां पे है इस point पे यह है 126.150 यह है और हमारा प्रपोजड जो bed level का areal है वो कितना है इस point का 125.542 है तो इसका मतलब यह है कि इसमें से इसको minus करेंगे तो positive आएगा और positive आएगा तो क्या होगा cutting होगा clear है और यहां पर हम चेक कर लेते हैं दोस्तों यहां पर यहां का हमारा जो जो जीएल का areal है 130.4 है और बेड लेवल का जो areal है वो 125.612 है तो कम कौन सा है यह वाला यानि कि GL में से BL को minus कर रहे है यानि BL बड़ा है तो minus करेंगे तो minus में आ जाएगा इसका मतलब यहां पर feeling करना पड़ेगा तो इसका मतलब यह है कि जहां यह देखी यहां पर यह जो हमारा इरिया है यहां पर हमें feeling करना पड़ेगा और यह हमें cutting करना पड़ेगा ठीक है और इसको भी हमें feeling करना पड़ेगा इसको हमें cutting करना पड़ेगा ठीक है फिर यहां पर हमें feeling करना पड़ेगा तो इसमें calculation of earth feeling यह जादा हो जाएगा ठीक है कहने का मतलब यह है कि इसमें मि करके और हैच bowling करके काम ख़तम कर लेना है ठीक है कट है तो यहाँ पहले हमने इस तरह से प्रपोश्ड आर्यवल जो बेड लेफल का आरेल होगा उसको रहे बना लिया है अब इसकी हम नेमींंग कर लेंगे ठीक है और हैच कर लेते इसको तो दोस्तों इस तरह से में ग्राउंड लेवल में से बेड़ लेवल को माइनस करके यहां पे 00 रख लिया और यहां पे ग्राउंड लेवल इतने में से इसको माइनस करके इस तरह से रख लिया दोस्तों यहां पे हम बात करेंगे, की डॉटं की जो की यहां पे होगा ठीक हैझए और हमारा यह जो डाउन वड्ड श्लोप है, इसके बारे हम बाद करेंगे। तो पहले इसकी हम个 तो दोस्तों इस तरह से हमने नेमिंग और हैचिंग भी प्रोवाइट कर लिया है तो आए एक बार फिर से समझ लेते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं तीन मीटर की जो हमारी कैनाल की चोड़ाई दी गई है इसको हम चौबिस 2400 मीटर तक खीच लेते हैं with the help of scale 1 ratio 10,000 ठीक है इसके help से हमने इसको हमने खीच लिया यहाँ पे 2-2 cm और इसकेल पर बात करें तो 200 मीटर पर हमने क्या किया खीच लिया blocks ठीक है और इस alignment पर यह निकि इसके midpoint पर alignment ले लिया और इसी alignment पर हमारे जो आरियल 125 दश्मलों पांच स्वरी 125 दश्मलों आठ 125 दश्मलों साथ पांच 124 ऐसे ही आरियल दिये गया है जो कि इस point के है जो कि alignment के midpoint वाले आरियल है clear है और जिनको 200 मीटर की distance पर लिया गया है with the help of total station ठीक है और दोस्तों यहाँ पर यह हमारा sectional side या फिर आप कह सकते हैं longitudinal section है ठीक है यहाँ पर मैं इसको बता देता हूँ यह हमारा longitudinal section है इसको हम sort में L section भी कह सकते हैं L section of canal clear है यह हमारा L section of canal है तो यह हम जब side से देखेंगे काट के नहर को यानि कि इस नहर को side से काट के देखेंगे तो कुछ इस तरह से दिखाए देगा इसके यह हमारा natural ground level है यह हमारा natural ground level है clear है यह हमारा natural ground level है और क्या करना है में हमारा जो नहर का first areal दिया गया बेड़ लेवल का वह दिया गया है वह 125.8 दिया गया है और last areal जो है हम इस formula के help से calculate करेंगे ठीक है यह हमारा formula है और इसी के help से हम अपने उसको bid level की last areal को calculate कर लेंगे जो कि तो दोस्तो इस तरह से हमने एल section नहर के एल section के बारे में भी discuss कर लिया तो यह topic बहुत ही important है और इस बार परिक्षा में आपको देखने को मिल सकता है बागी दोस्तो वीडियो कैसी लगे comment box में आप जरूर से बताय करो और वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों में जरूर YouTube से share करो ताकि और दोस्तों भी आपके पढ़ सकें तो मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैंद